नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Daily Study में। आज है तारीख 12 September 2020 और इस वीडियो में देखेंगे आज की Current Affairs. पहला प्रश्न है, किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर श्री सिद्धरूढ़ा स्वामी जी रेलवे स्टेशन कर दिया गया है? सही जवाब है option number B, Hubli railway station. तो ध्यान रखना है, हुबली रेलवे स्टेशन जो कि कर्नाटक में स्थित है, अब इसका नया नाम श्री सिद्धरूढ़ा स्वामी जी रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। अब बात हुई है इंडियन रेलवे की। इंडियन रेलवे का कस्टमर सर्विस नंबर है एक सौ उनचालीस, चेयरमैन है विनोद कुमार यादव, मिनिस्टर है पीयूष गोयल, हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। और इंडियन रेलवे की स्थापना 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को की गई थी। और आप Current Affairs से रिलेटेड करेंगे तो Current Affairs में मैंने आपको बताया था, भारत की प्रथम किसान रेल महाराष्ट्र के देवलाली से बिहार के दानापुर तक चली थी। कौन सा रेल? भारत की प्रथम किसान रेल। अगला प्रश्न है, वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, एक सौ पांचवा। तो ध्यान रखना है, वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में भारत को 105वां स्थान मिला है और टॉप किया है हांगकांग। और इस रिपोर्ट में कहा गया है कि पिछले एक वर्ष में सरकार के आकार, न्यायिक प्रणाली और संपत्ति के अधिकार के साथ-साथ व्यापार की स्थिति वैश्विक स्तर पर भारत की थोड़ी खराब हुई है, जिसके कारण इसको रैंक के अनुसार एक सौ पांचवा दिया गया है। किसको? इंडिया को, और टॉप किया है हांगकांग। अगला प्रश्न है, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा यानी कि एनएसडी के नए चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? जैसा कि चित्र में ही दिखाया गया है, ये है Paresh Rawal. Option number D सही जवाब है। तो ध्यान रखना है, परेश रावल जो है नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के नए चेयरमैन बने हैं और परेश रावल को पद्मश्री से भी नवाजा जा चुका है। और मैंने आपको पिछले दिन बताया था, अखिल भारतीय टेनिस संघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ध्यान रखिएगा अनिल जैन। एनएसडी की बात हुई है, एनएसडी का पूरा नाम होता है national school of drama. NSD की स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में की गई थी। संगीत नाटक एकेडमी के द्वारा हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। एनएसडी के नए चेयरमैन हाल ही में यही बने हैं परेश रावल। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार ने तमिलनाडु के किस जिले को राज्य का पहला पूर्ण डिजिटल अर्थव्यवस्था वाला जिला चुना है? तो सही जवाब है option number A, Virudhunagar. Okay, Virudhunagar जो कि तमिलनाडु में स्थित है, केंद्र सरकार ने इनको राज्य का पहला पूर्ण डिजिटल अर्थव्यवस्था वाला जिला चुना है। अब बात हुई है तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु को मैप में आप देख लीजिए। तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई, मुख्यमंत्री है टी ई के पलनीसामी, गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित और तमिलनाडु का हाई कोर्ट मद्रास में है, जिसके चीफ जस्टिस है अमरेश्वर प्रताप शाही। और तमिलनाडु में विधानसभा की 235, राज्यसभा की 16, लोकसभा की उनतालीस सीट है। और यहाँ पर Indravati national park, Mudumalai national park, Mukurthi Guindy national park और साथ ही समुद्री नेशनल पार्क मन्नार की खाड़ी में है। और यहाँ पर गन्ना अनुसंधान केंद्र है कोयम्बटूर में, चमड़ा अनुसंधान केंद्र है चेन्नई में, विद्युत रासायनिक अनुसंधान केंद्र है कडारीकरी में। और यहाँ की प्रमुख नृत्य है भरतनाट्यम कोलट्टम। और सबसे इंपॉर्टेंट जलीकट्टू भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो ध्यान रखना है जलीकट्टू तमिलनाडु में मनाया जाता है। और जलीकट्टू जो है बैल को काबू करने वाला एक त्यौहार होता है। इस पर सुप्रीम कोर्ट ल, रोक लगा दी है वैसे। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने राज्य में हरियाली सुनिश्चित करने के लिए आई रखवाली मोबाइल ऐप लॉन्च की है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए पंजाब। तो ध्यान रखना है पंजाब में आई रखवाली मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है। तो देखिए पंजाब सरकार ने राज्य में हरियाली बनाए रखने और पंजाब में पर्यावरण संरक्षण के लिए आई रखवाली ऐप को लॉन्च किया है। और इस ऐप के जरिए लोगों को अधिक से अधिक पेड़ लगाने के लिए प्रेरित किया जाएगा और इस ऐप का उपयोग पेड़ों की अवैध कटाई को रोकने के लिए भी इस्तेमाल किया जाएगा। बात हुई है पंजाब की, तो आप मैप में देखिए ये है पंजाब। पंजाब की राजधानी है चंडीगढ़। यहाँ के मुख्यमंत्री है कैप्टन अमरिंदर सिंह, गवर्नर है वीपी सिंह बदनौर। पंजाब का हाई कोर्ट चंडीगढ़ में है, जिसका कि चीफ जस्टिस है रविशंकर झा। यहाँ पर पंजाब में विधानसभा की 117 सीट है और राज्यसभा की सात और साथ ही लोकसभा की सीटें तेरह है। और अबोहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है पंजाब में, साथ ही जीवाणु प्रौद्योगिकी संस्थान है चंडीगढ़ में। और प्रमुख नृत्य पंजाब का भांगड़ा गिद्धा है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, भांगड़ा और गिद्धा। अगला प्रश्न है, विश्व के सबसे महंगे इंटरनेशनल डबलिन लिटरेसी अवार्ड 2020 के लिए किसे चुना गया है? तो सही जवाब होगा option number A Anuradha Roy. तो ध्यान रखिएगा अनुराधा रॉय को विश्व के सबसे महंगे इंटरनेशनल डबलिन लिटरेसी अवार्ड 2020 के लिए चुना गया है। और आपसे यह पूछा जाएगा कि इंटरनेशनल डबलिन लिटरेसी अवार्ड 2020 के लिए अनुराधा रॉय को चुना गया है, इसे किस पुस्तक के लिए इस अवार्ड के लिए चुना गया है? तो ध्यान रखिएगा all the lives we never lived. Okay, एक बार फिर से ध्यान रखना है, इस पुस्तक का नाम है all the lives we never lived और अनुराधा रॉय जो है इंडियन है।
अगला प्रश्न है, भारत और किस देश ने दोनों देशों की सेनाओं के बीच आपूर्ति और सेवाओं के संबंध में हस्ताक्षर किए हैं? सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, जापान। तो ध्यान रखना है, भारत के रक्षा सचिव डॉक्टर अजय कुमार और जापान के राजदूत श्री श्री सुजुकी सातोशी ने दोनों देशों की सेनाओं के बीच आपूर्ति और सेवाओं के पारस्परिक प्रावधान के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। बात हुई है जापान की। ये देखिए आप जापान को, जापान की राजधानी है टोक्यो, करेंसी है जापानी येन और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर है शिंजो आबे। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस योजना की शुरुआत की है जिससे करीब 55 लाख लोगों को रोजगार मिलने की उम्मीद की गई है? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। तो ध्यान रखना है, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत 55 लाख लोगों को रोजगार मिलने की उम्मीद जताई गई है और इस योजना के तहत पाँच वर्ष में अतिरिक्त 70 लाख टन मछली का उत्पादन होगा, जिससे मछली के एक्सपोर्ट को दोगुना बढ़ाकर एक लाख करोड़ रुपए किया जाएगा। और पिछले दिन मैंने आपको बताया था, पीएम मोदी ने ई गोपाला ऐप भी लॉन्च किया है। और प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना भारत के किस राज्य से शुरू की गई है? तो ध्यान रखना है बिहार से। अगला प्रश्न है, श्री रमेश पोखरियाल ने सीबीएसई शिक्षक पुरस्कार से कितने व्यक्ति को सम्मानित किया गया है? आपको उस व्यक्ति का नाम याद नहीं रखना है, सिर्फ आपको यह याद रखना है कितने व्यक्ति को श्री रमेश पोखरियाल ने सीबीएसई शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया है। तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए 38 यानी कि 38। तो देखिए नई दिल्ली में ऑनलाइन समारोह में सीबीएसई से 38 शिक्षकों और प्रधानाचार्यों को श्री रमेश पोखरियाल ने सीबीएसई शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया है और यह पुरस्कार वर्ष 2019 के लिए शिक्षकों और प्रधानाचार्यों को स्कूली शिक्षा, नवाचार और समर्पण में सुधार लाने की दिशा में उनके बहुमूल्य योगदान के लिए दिया गया है। अच्छा, रमेश पोखरियाल कौन है? तो ये आपका एजुकेशनल मिनिस्टर है। अगला प्रश्न है, इंडिया पोस्ट की फाइव स्टार विलेज योजना कहाँ शुरू की जाएगी? सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी महाराष्ट्र। तो ध्यान रखना है, फाइव स्टार विलेज योजना इंडिया पोस्ट की तरफ से महाराष्ट्र में शुरू की गई है और इंडिया पोस्ट यानी कि डाक विभाग ने फाइव स्टार गाँव, फाइव स्टार गांवों के नाम से एक योजना शुरू की है, जिसमें सभी डाक उत्पाद और सेवाएं गांव स्तर पर उपलब्ध कराई जाएगी और योजना के तहत सभी डाक उत्पादों और सेवाओं का मार्केटिंग और प्रचार ग्रामीण स्तर पर किया जाएगा।
अब बात हुई है महाराष्ट्र की, तो आप मैप में देखिए ये है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई। यहाँ के मुख्यमंत्री है उद्धव ठाकरे, गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी और महाराष्ट्र का हाईकोर्ट है बॉम्बे में, यानी कि मुंबई में, जिसका कि चीफ जस्टिस है दीपंकर दत्ता। महाराष्ट्र में विधानसभा की 288 सीट, राज्यसभा की 19, लोकसभा की 48 सीटें हैं। यहाँ पर Gugamal national park, Tadoba national park, Chandoli national park, Tansa wildlife sanctuary है और साथ ही लोनार झील है और कून जलप्रपात भी महाराष्ट्र में है। और यहाँ पर भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र है ट्राम्बे में, भूचुंबकीय संस्थान है, जल एवं विद्युत अनुसंधान संस्थान केंद्र है, ये सभी मुंबई में है। और मौसम वेधशाला पुणे में है और त्र्यंबकेश्वर से गोदावरी नदी निकलती है। और आपसे पूछा जाता है कृष्णा नदी कहाँ से निकलती है, तो ध्यान रखिएगा महाबलेश्वर से। और यहाँ पर तारापुर न्यूक्लियर पावर प्लांट है और यहाँ पर जैतापुर न्यूक्लियर पावर प्लांट भी है। तो 10 क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो चुके हैं। अब एक प्रश्न आपके लिए है जिसका कि उत्तर आपको कमेंट करके बताना है। प्रश्न है, चंद्रयान 3 को कब लॉन्च किया जाएगा? When will Chandrayaan 3 be launched? इस प्रश्न का सही जवाब आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करने के बाद आप इस वीडियो को कम से कम एक व्यक्ति के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दें। वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, मैं आपसे विनती करता हूं, प्लीज वीडियो को शेयर जरूर करें। और आज की वीडियो का PDF आप नीचे डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं, PDF आपको फुल डिटेल्स में मिलेंगे। और वीडियो के बारे में अपना सुझाव जरूर दें। Thank you friends, thank you so much, bye bye, see you again the next video.